Welcome back to asgroup. मेरा नाम है आमिर और मैं हूं आपका ms excel trainer. अब जैसे यहाँ पे मैंने कुछ डेटाबेस बनाया है, आप देखिए सीरियल नंबर है, स्टूडेंट नेम है, hindi, English, maths, physics, drawing, ऐसे यहाँ पे कई सारे सब्जेक्ट है। यहाँ पर अगर हम इस टेबल में बात करें तो मैथ का, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5, यानी कॉलम नंबर की अगर हम बात करेंगे कि मैथ कितने नंबर कॉलम पे आता है तो वो 5 पे आता है। ऐसे ही अगर मुझे ये चेक करना है कि जो रामू नाम का स्टूडेंट है, वैसे तो सीरियल नंबर इसका 12 है, लेकिन अगर इस टेबल के बिहाफ पे हम चेक करना हो कि यहाँ पे जो रामू नाम का व्यक्ति है ये कितने नंबर पे आता है, तो ये हम कैसे निकालेंगे, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर आपको याद हो तो हमने वी लुकअप में कॉलम नंबर और एच लुकअप में रो नंबर का इस्तेमाल करना सीखा था, लेकिन उसमें हमने कॉलम नंबर को फ्रीज कर दिया था और उसी कॉलम के अंतर्गत सारी वैल्यूज आ रही थी। अगर हमें कॉलम नंबर्स को डायनेमिक वे में सर्च करना है, उसके लिए हम कैसे सर्च करते हैं, ms excel में इसके लिए एक फॉर्मूला है जिसका नाम है मैच। अब ये काम कैसे करता है, जैसे यहाँ पर देखिए ड्राइंग है, कितने नंबर पे, 6 पे है, ठीक है, बता रहा है। लेकिन अगर यहाँ से मैं स्टूडेंट नेम लिखूं और मैं जैसे इंटर प्रेस करूं तो देखिए 2 बता रहा है, और इसका मतलब ये सही भी है। यहाँ पे पहला एंड दूसरा, अगर हम बात करेंगे कॉलम नंबर पे तो पहले पे ये आ रहा है, दूसरे पे ये आ रहा है, यानी स्टूडेंट नेम दूसरे पे ही है। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ और मान लीजिए मैं इंग्लिश लिख देता हूँ, जैसे मैं इंटर प्रेस करूँगा बता रहा है चौथे नंबर पे आता है, और आप ध्यान से देखेंगे तो ये चौथे नंबर पे ही आ रहा है। अगर आप रिजल्ट्स देखना चाहते हैं तो यहाँ से मैं रिजल्ट्स लिखता हूँ एंड इंटर प्रेस करता हूँ तो बता रहा है 12वें नंबर पे आता है। और अगर मैं आपको यहाँ से चेक कराऊँ तो देखिए 12वें नंबर पे ही आपका रिजल्ट आ रहा है। तो इस तरीके से अगर आपको अब रो नंबर चाहिए, यहाँ तो ये कॉलम नंबर बता रहा है ऊपर से, अगर आपको रो नंबर निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे, कॉलम नंबर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, जिनका आप इस्तेमाल करेंगे अपने वी लुकअप में और एच लुकअप में, और वो आपका टू डी फॉर्मूले में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैंने जो भी फॉर्मूला लगाया था हटा दिया है, अब मैं दोबारा से काम करूँगा। डेटाबेस हमारे पास नीचे है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे, चूँकि यहाँ पे चीज़ें ऐड की जाएंगी। तो फॉर्मूला लगाने के लिए यहाँ पे मैं आऊँगा और लिखूंगा is equal to, and then इसके बाद आपको यहाँ पे मैच टाइप करना है। एग्जैक्ट मैच करके बताए आपको कि वो जो चीज़ आप लिख रहे हैं वो कहाँ पे स्थित है इस टेबल में। तो आपको किससे मैच करना है, जो चीज़ यहाँ लिखी जाएगी उससे, ठीक है। अगर यहाँ पे फादर नेम लिखा जाए, स्टूडेंट नेम लिखा जाए, hindi, इंग्लिश, मैथ्स, जो भी लिखा जाए उसी से मैच करना है हमें। क्लिक किया, कॉमा किया। अब मैच करेगा कहाँ, ध्यान रखिए पूरी टेबल नहीं, एरे चाहिए, क्योंकि अगर आप पूरी टेबल सेलेक्ट कर देंगे तो फिर ये आपको पोजीशन नहीं बता पाएगा, क्योंकि ये खुद ही कंफ्यूज हो जाएगा कि आपको एग्जैक्टली रो नंबर चाहिए या फिर आपको कॉलम नंबर चाहिए। और आपको चूंकि यहाँ पे hindi, इंग्लिश, मैथ्स, ड्राइंग के निकालने हैं तो इसका मतलब ये है ये ऊपर वाले हिस्से में ही आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आपकी टेबल यहाँ से स्टार्ट हुई है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर डालिए पूरा, जहाँ तक आप चाहते हैं वैल्यूज़ को निकालना।
ठीक है। एंड देन आप यहाँ से कॉमा करिए, जीरो करिए और ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। अब देखिए फॉर्मूला कंप्लीट हो गया। सबसे पहले आपको जिस चीज़ को निकालना था, मैच के बाद आप ब्रैकेट स्टार्ट करके उस पर क्लिक करें, कॉमा, जहाँ पे निकालना है एरे, इसको हम कहते हैं मैच एरे, जहाँ से निकालना हो या तो इधर से आ जाएगा हॉरिजेंटली या तो वर्टिकली, और इसके बाद कॉमा करके बस आपको जीरो करना है एंड देन इंटर प्रेस कर देना है। अब देखिए यहाँ पे ना लिखा हुआ है, चूँकि यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। अब आप आइए और यहाँ पे मैथ्स लिख के देखते हैं। चलिए देखिए आ गया पाँच। अब आप यहाँ पे आइए, आपको जो भी करना है, आपको स्टूडेंट नेम चाहिए तो आप यहाँ से स्टूडेंट नेम निकाल सकते हैं। एंटर प्रेस करिए, दो पे आ रहा है। अब यहाँ से आप इंग्लिश का निकालना चाहें या फिर आपको ऑब्टेन्ड मार्क्स देखने हैं तो यहाँ से हम ऑब्टेन्ड मार्क्स करते हैं, एंटर प्रेस करते हैं और बता रहा है दसवें नंबर पे आ रहा है। अब मान लीजिए आपको यहाँ पे रो नंबर पता करना है, ऊपर से नीचे की ओर सुरेश कितने नंबर पे आ रहा है, इसको मत देखिए दस, क्योंकि वो तो आपका सीरियल नंबर है। हमें इसका एग्जैक्टली इस टेबल में जो जो एरे है इसमें हमें इसकी पोजीशन चाहिए, तो क्या करना होगा, सिंपली इज इक्वल टू करिए, मैच कर दीजिए, ब्रैकेट स्टार्ट करिए, किससे मैच कराएंगे, जो शब्द यहाँ पे टाइप किया जाएगा उससे क्लिक कर दीजिए, कॉमा करिए। आप ध्यान रखिए अब आपको यहाँ से हॉरिजेंटली नहीं, आपको वर्टिकली सिलेक्ट करना है। क्यों? क्योंकि सुरेश महेश जो होंगे वो यहीं पे आएंगे कहीं पे, ठीक है। कॉमा कर दीजिए, जीरो कर दीजिए एंड ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, आपका काम हो गया। अब अगर आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हैं, जैसे मैं रवि टाइप करता हूँ और इंटर प्रेस करता हूँ, देखिए बता रहा है आठवें नंबर पे आ रहा है रवि। चेक करते हैं रवि, देखिए आठवें नंबर पे आ रहा है। ये मैंने पहले भी कहा था सीरियल नंबर मत देखिए, रवि कितने नंबर पे आ रहा है, आठवें नंबर पे आ रहा है। चलिए अब हमें देखना किसका था, हमें सुरेश का देखना था, सुरेश का देख लीजिए, बता रहा है भाई सातवें नंबर पे आ रहा है सुरेश, देखिए सातवें नंबर पे आ रहा है। तो यहाँ से ये आपकी रो नंबर आ गई और ऊपर आ गया कॉलम नंबर। अब अगर आप चाहें तो इन्हें एड्रेस का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको किसी चीज़ को पता करना है तो। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं थोड़ा सा इसको स्प्रेड करता हूँ, यहाँ पे मैं डालता हूँ सीरियल नंबर, तो यहाँ से मैं सीरियल डॉट नंबर कर देता हूँ पहले वाले में ही, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको ऐसे करके ट्रैक कर लेता हूँ यहाँ तक, like this and like this. चलिए सीरियल नंबर यहाँ पे डाला जाएगा, जैसे मान लीजिए पाँच डाल दिया गया और पाँच सीरियल नंबर पे हमें ऑब्टेन मार्क्स पता करने हैं कितने आए हैं, तो रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगा आपका। इंटर प्रेस करें, फॉर्मूला लगाइए, अगर आपको याद हो वी लुकअप आपने पढ़ा होगा तो आपको याद ज़रूर होगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला होता है बराबर V lookup bracket start, lookup value जिसे सर्च करते हैं तो वो ये रहता है, आपको याद होगा आपको, कॉमा, पूरी टेबल सेलेक्ट करते थे सेलेक्ट कर लीजिए, अब आपको चाहिए था कॉलम नंबर, ठीक है। और हमारे केस में क्या होगा, कॉलम नंबर का जो भी चीज़ हम निकालना चाहते हैं वो यहाँ पे टाइप करते हैं और उसका कॉलम नंबर यहाँ पे आ जाता है। तो हम क्या करेंगे, हम टेबल सेलेक्ट करने के बाद कॉलम नंबर ये दे देंगे, जो ये होगा यही कॉलम नंबर होगा हमारा, जो कि इसके बदलने पे बदलेगा। एंड then यहाँ से हम कॉमा कर चुके हैं, कर ही चुके हैं पहले से ही, और अब हम ज़ीरो कर देते हैं, ब्रैकेट क्लोज, एंटर प्रेस कर दीजिए। देखिए आ गया दो सौ सत्तर। अब क्या होगा, अगर आप यहाँ से फोर करके हुए एंटर प्रेस करते हैं, चार नंबर पे जो भी व्यक्ति है उसके ऑब्टेन मार्क्स हैं एक सौ एक सौ सड़सठ। है कौन सा व्यक्ति एक्चुअली आपको ये पता करना है, तो आप यहाँ से स्टूडेंट नेम कर दें एंटर। तो बता रहा है जो चार नंबर पे स्टूडेंट नेम है वो है अमर सिंह, इसका कॉलम नंबर दो आ रहा है, ठीक है। आप यहाँ से पता करें कि इसका रिजल्ट क्या है, तो मैं यहाँ से रिजल्ट लिखता हूँ और देखिए फेल आ गया लिख के। तो इस तरीके से हम match function का इस्तेमाल करते हैं वी लुकअप में या एच लुकअप में, और ऑटोमेटिकली आपका V lookup and H lookup two D form में काम करने लगता है, टू डायमेंशनल काम करने लगता है, फिर आपका दोनों ही बदलने पे बदल लेगा।